दोस्तों, अगर आपको एक zero balance bank account open करना है और आप घर बैठे ही ओपन करना चाहते हो तो इसी वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप au small finance bank में अपने लिए या फिर अपने एक फैमिली के लिए एक डिजिटल सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हो, जिसमें यहाँ पर आपको ज़ीरो बैलेंस अकाउंट का फैसिलिटी मिलता है और साथ में यहाँ पर आपको डेबिट कार्ड, चेकबुक और यहाँ पर आपको 7.25 परसेंटेज का इंटरेस्ट रेट भी मिलेगा और वो भी monthly wise interest rate pay out होता है। इसमें आप घर बैठे ही अकाउंट ओपन कर सकते हो और यहाँ पर आपको वीडियो केवाईसी का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि आप वीडियो कॉल के जरिए अपना जो केवाईसी है उसको कंप्लीट कर सकती हो। au small finance bank में डिजिटल सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए। आधार कार्ड के साथ जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो रजिस्टर होना चाहिए और साथ में आपके पास ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए और एक व्हाइट ब्लैंक पेपर पे आपको सिग्नेचर करके भी दिखाना पड़ेगा और आपको एक सेल्फी देना होगा लाइव फोटो। तो इन सारी चीजें अगर आपके पास है तो आप इजीली स्मॉल फाइनेंस बैंक में अपने लिए एक डिजिटल सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हो, वो भी ज़ीरो बैलेंस के साथ। तो चलिए हम जानते हैं स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप online au small finance bank में एक डिजिटल सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हो।
दोस्तों, au small finance bank में अकाउंट ओपन करने के लिए आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में Account Opening Link मिल जाएगा, आपको वहां पर क्लिक करके इसी साइट पे आ जाना है। यहां पर आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। यहां पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करके वेरीफाई मोबाइल पे क्लिक कर देना है। उसके बाद मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा 6 डिजिट का, ओटीपी को एंटर करके वेरीफाई पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर तो वेरीफाई हो गया है। अभी आपको अपना पैन कार्ड नंबर यहाँ पर एंटर करना है। पैन कार्ड नंबर एंटर करने के बाद आपका जो डिटेल्स है उसको वेरीफाई करेगा और आपका जो नेम है वो यहाँ पर आपको नीचे दिखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद टर्म्स कंडीशन को टिक आउट करना है बैंक अकाउंट ओपन करने के लिए और उसके बाद यहाँ पर आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आधार आईडी देना होगा, तो यहाँ पर आपको आधार आईडी सिलेक्ट करके जो भी आपका आधार नंबर है वो यहाँ पर आपको एंटर करना होता है। उसके बाद जो आधार का जो टर्म्स कंडीशन होता है उसको यहाँ पर आपको टिक आउट करके गेट ओटीपी वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका आधार नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, जो भी आपका आधार में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उसी मोबाइल नंबर पे ओटीपी को यहाँ पर आपको एंटर करना है। फिर यहाँ पर आपको कंफर्म वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए डॉक्यूमेंट्स की क्या-क्या ज़रूरत है वो यहाँ पर आपको डिस्क्राइब करके बताया जाता है। जैसे कि आपके पास ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए और आपका जो आधार कार्ड होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपको तीनों ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। आप अपना एप्लीकेशन को खुद यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हो, एंटर करके डिटेल्स वगैरह, वीडियो कॉल भी कर सकती हो और आप यहाँ पर वीडियो कॉल को शेड्यूल करके भी आप बाद में भी वीडियो कॉल कर सकती हो।
लेकिन मैं आपको जो प्रोसेस बताने वाला हूँ वो यहाँ पर क्विक प्रोसेस होगा, तो उसके लिए यहाँ पर आपको पहला वाला ऑप्शन को यहाँ पर सिलेक्ट करना है और क्विकली Account Open हो जाता है ये प्रोसेस में। यहाँ पर आपको आधार में जो डिटेल्स है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर आ गया है। अभी आपको अपना मैरिटल स्टेटस को सिलेक्ट करना होता है और आप जो भी Email ID आप यहाँ पर देना चाहते हो उसी Email ID को यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। Email ID एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको अपना मदर्स नेम को एंटर करना होता है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना परमानेंट एड्रेस को और कम्युनिकेशन एड्रेस को कंफर्म करना होता है। उसके लिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होता है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और कम्युनिकेशन एड्रेस दोनों ही सेम है तो इसको आपको टिक आउट पे रहने देना है। अगर आपका कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों ही डिफरेंट है या फिर अदर एड्रेस है तो उसे यहाँ पर आपको अदर एड्रेस वाला ऑप्शन पे क्लिक करके जो भी आपका कम्युनिकेशन एड्रेस है उसको यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है, या फिर आपका जो ऑफिस एड्रेस है उसको भी यहाँ पर आप डाल सकती हो। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और कम्युनिकेशन एड्रेस दोनों ही सेम है तो इसको आपको टिक आउट रहने देना है पहले वाला पे। उसके बाद यहाँ पर आपको नॉमिनी ऐड करना होता है। नॉमिनी ऐड करने के लिए यस वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। नॉमिनी का डिटेल्स यहाँ पर आपको एंटर करना होता है। अगर आप चाहते हो नॉमिनी आप बाद में ऐड करने के लिए तो उसके लिए यहाँ पर आपको no I will do it later वाला ऑप्शन दिया गया है, उसको यहाँ पर आपको टिक आउट करना है। फिर यहाँ पर आपको टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट करना होता है नॉमिनी के लिए, क्योंकि आप बाद में नॉमिनी ऐड करने वाला हो उसके लिए। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको चार स्टेप को कंप्लीट करना होता है और उसके बाद आपका Account Open इजीली हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो पर्सनल डिटेल्स के अंदर यहाँ पर आपको अपना ऑक्यूपेशन टाइप को सिलेक्ट करना होता है, काम क्या करते हो उसके बारे में यहाँ पर आपको इन्फॉर्म करना होता है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एनुअल इनकम को यहाँ पर सिलेक्ट करना होता है और अगर आप किसी अदर कंट्री में टैक्स देते हो तो आप येस कर सकते हो या फिर आपको नो वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना अकाउंट टाइप को सिलेक्ट करना होता है। देखिए अकाउंट टाइप के अंदर यहाँ पर आपको एयू डिजिटल सेविंग अकाउंट मिल जाता है। ये एक Zero Balance Bank Account है जिसके जरिए आप घर बैठे वीडियो के थ्रू आप केवाईसी कंप्लीट कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको एयू डिजिटल सेविंग अकाउंट को ही सिलेक्ट करना है और उसी अकाउंट के अंदर आपको यहाँ पर Zero Balance Bank Account का फैसिलिटी मिलता है और साथ में यहाँ पर आपको रुपे प्लाटिनम डेबिट कार्ड मिलेगा और जिसका जो लिमिट होगा वो दो लाख का होगा। और आप यहाँ पर आपको सेवन परसेंटेज का जो पर एनम का जो इंटरेस्ट रेट है वो यहाँ पर आपको मंथली इंटरेस्ट रेट पे आउट में मिल जाएगा। और जो आपको डेबिट कार्ड मिलेगा कुछ इस तरह से आपको देखने के लिए मिलेगा, जो आपका रुपे डेबिट कार्ड होगा। डेबिट कार्ड अगर आप लेना चाहते हो तो इसको आप ऑन कर सकती हो। उसके साथ चेकबुक के लिए भी यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया है। चेकबुक लेना चाहते हो तो इसको ऑन करके अपना सिटी सिलेक्ट करिएगा। उसके बाद सिटी के अंदर जो भी आपका ब्रांच होगा अवेलेबल उसी ब्रांच को सिलेक्ट करिएगा। उसके बाद जो भी आपका अकाउंट का ब्रांच होगा वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। डिटेल्स यहाँ पर आपको एड्रेस और यहाँ पर आपको नीचे मेंशन किया जाता है। अगर आप पैसा डिपॉजिट करके Account Open करना चाहते हो तो यहाँ पर आप इनिशियल फंडिंग करना चाहते हो तो अमाउंट यहाँ पर डाल सकते हो, लेकिन आप Zero Balance से भी Account Open करना चाहते हो लेकिन आप Zero Balance से भी Account Open कर सकते हो। यहाँ पर आपको कोई भी चार्जेस वगैरह नहीं देना होता है। सिंपली यहाँ पर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अभी तो आपने जितना एप्लीकेशन डिटेल्स यहाँ पर फिलअप किया था सब कुछ यहाँ पर आपको आ जाएगा। यहाँ पर आपको डिटेल्स के अंदर कंफर्म करना है और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर आपको डीबीटी लिंक कराने के लिए आप यहाँ पर दूसरा वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आप डीबीटी लिंक नहीं कराना चाहते हो तो आप यहाँ पर सेकेंड वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करके शेड्यूल ऑफ चार्जेस का जो टर्म्स कंडीशन है उसको यहाँ पर आपको टिक आउट करके प्रोसीड पे क्लिक कर सकते हो। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद जितने भी आपने एप्लीकेशन डिटेल्स डाला था, अगर सब कुछ अगर ठीक ठाक होगा तो आप कंफर्म कीजिए। कंफर्म करने के बाद आपको दोबारा से एडिट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। अगर आप एडिट करना चाहते हो तो कैंसिल कर सकते हो, वरना आपको कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद आप यहाँ पर जो लास्ट वाला स्टेप है आप आ जाओगे। यहाँ पर आप देख सकते हो नेक्स्ट स्टेप लिखा है और यहाँ पर आपको अपना केवाईसी कंफर्म करना होगा। केवाईसी करने के लिए आप वीडियो के थ्रू कर सकते हो और यहाँ पर आपको अभी वीडियो केवाईसी स्टार्ट करना है तो आप कंप्लीट योर केवाईसी वाला ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो। अगर आपको वीडियो केवाईसी को शेड्यूल करना है, आप अपना फ्री टाइप के अंदर वीडियो केवाईसी करना चाहते हो तो आप उसको वीडियो केवाईसी को शेड्यूल भी कर सकते हो। अगर आपको अभी केवाईसी स्टार्ट करना है, जैसे कि मैं आपको अभी करके दिखाऊंगा, तो यहाँ पर आपको कंप्लीट योर वीडियो केवाईसी वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो भी au small finance bank का एजेंट होगा वीडियो केवाईसी करने के लिए वो आपके साथ यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ टाइम इंतजार करना है। उसके बाद जो भी एजेंट होगा अवेलेबल वो आपके साथ जुड़ जाएगा और जो एजेंट का नेम होगा ना वो यहाँ पर आपको ऊपर में दिखने के लिए मिल जाएगा। और जो सिस्टम में जो लोडिंग वगैरह होगा ना वहाँ पर आपको टैक्स लिख के कुछ यहाँ पर एरर आएगा तो सेंड करेगा वो, ठीक है। जब भी एजेंट का कॉल आएगा तो कुछ इस तरह से आपको देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर आपको कॉल को रिसीव करना होगा, उसके लिए click here to complete your video KYC वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कुछ अपना कैमरा और माइक्रोफोन का परमिशन देना होता है। उसके बाद जो भी एजेंट होगा ना वो आपके साथ कनेक्ट हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो एजेंट कनेक्ट हो गया है। कुछ यहाँ पर आपको अपना पर्सनल डिटेल्स पूछेगा, जो भी आपने एप्लीकेशन में डिटेल्स आपने फिलअप किया था उसको कंफर्म करेगा, अपना नेम आपका डेट ऑफ बर्थ पूछेगा और आपको यहाँ पर आपको अपना ओरिजिनल पैन कार्ड दिखाना होता है, सिग्नेचर करके भी आपको एक व्हाइट ब्लैंक पेपर पे शो कराना होता है। उसके बाद यहाँ पर आपको कंफर्म करना होता है कि आपका जो डिटेल्स है और सब कुछ सही है। उसके बाद एजेंट को अगर सब कुछ सही लगता है तो आपका जो केवाईसी है उसको आपको कंप्लीट करा देगा। केवाईसी कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इसी तरह सा इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ लोडिंग होगा और यहाँ पर आपको welcome to the AU family लिख के आ जाएगा। सेविंग अकाउंट टाइप कौन सा सेविंग अकाउंट है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि हमने ओपन किया था AU digital saving account, account में कितना बैलेंस है वो भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पर आपको बताया जाता है जो भी आपका अकाउंट नंबर और आपका जो आईएफएससी कोड हो गया, ब्रांच का डेटास होगा, वो आपको एसएमएस के जरिए और Email ID के जरिए सेंड किया जाएगा। और रही बात आपका डेबिट कार्ड का और चेकबुक का, वो आपका जो भी आपने कम्युनिकेशन एड्रेस डाला था उसी एड्रेस पे विद इन सेवन डे के अंदर सेंड किया जाता है। उसके बाद आप इजीली यहाँ पर अकाउंट ओपन होने के बाद आप नेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग को इस्तेमाल कर सकते हो। चाहे आपने फ़ोन पे यहाँ पर यूज करना है तो आप इजीली कर सकते हो, यूपीआई पेमेंट मेथड को भी इनेबल कर सकते हो। सो दोस्तों कुछ इसी तरह से आप au small finance bank में एक अपने लिए एक डिजिटल सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हो। कोई भी डाउट होता है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हो बैंकिंग और फाइनेंस से रिलेटेड वीडियो तो आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर सकती हो।